हेलो students, मैं लोकेंद्र राजावत Shree Jamuvay Institute के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। डियर students, आज हम देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ पॉलिनोमियल का लेक्चर नंबर फोर, जिसमें हम देखेंगे ntse की एक्सरसाइज टू पॉइंट वन। इसके सभी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन हम यहाँ देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ntse में दिया हुआ है कि आपको चार पांच ऑप्शंस दिए हुए हैं और ये पूछा हुआ है कि इनमें से कौन से एक वेरिएबल वाले पॉलिनोमियल है। तो हम देखते हैं क्वेश्चंस कौन कौन से हैं उनको। सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि पॉलिनोमियल है या पॉलिनोमियल नहीं है। तो पॉलिनोमियल है या नहीं है, इसके लिए हम क्या करते हैं, पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल है उसकी पावर को चेक करते हैं। अगर उसकी पावर क्या है, होल नंबर है, अर्थात zero one two three four five इनमें से कुछ आ रही है तो पॉलिनोमियल होगा। और फिर हम नंबर ऑफ वेरिएबल्स देखेंगे, अगर नंबर ऑफ वेरिएबल एक से ज्यादा है तो हम बोल देंगे कि वो वन वेरिएबल वाला नहीं होगा। तो देखिए इसके अंदर क्वेश्चंस को हम करके करके देखते हैं। तो देखो यहाँ पहला क्वेश्चन ये रहा, देखो यहाँ x की पावर टू है, यहाँ वन है, यहाँ कुछ भी नहीं है यानी जीरो है, और वेरिएबल हर जगह पे x ही यूज हुआ है, तो बोल सकते हैं कि ये वाला क्या है, पॉलिनोमियल है और वन वेरिएबल वाला भी है। दूसरे में देखो यहाँ वेरिएबल y है और यहाँ कांस्टेंट रूट टू है, कांस्टेंट की पावर से हमें कोई मतलब नहीं है, वेरिएबल की पावर टू है यानी कि पॉलिनोमियल भी है और केवल एक ही y वाला वेरिएबल यूज हुआ है, तो ये भी क्या है, पॉलिनोमियल है इन वन वेरिएबल, यानी कि एक चर में रैखिक समीकरण है। कारण हमने बता ही दिया कि भाई एक ही वो है, पहले तो ये बता दिया कि पॉलिनोमियल है या नहीं है, उसके बाद में हमने ये बता दिया कि इसके अंदर केवल एक ही वेरिएबल यूज हुआ है। तो यहाँ देखो यहाँ t की पावर कितनी है, वन बाई टू, इसका मतलब है कि ये पॉलिनोमियल है ही नहीं, तो हमें वेरिएबल को देखना ही नहीं है कितने वेरिएबल है कितने वेरिएबल नहीं है। यहाँ देखो y जब ऊपर जाएगा तो y की पावर माइनस वन हो गई, तो ये भी नहीं हो सकता पॉलिनोमियल, तो ये दोनों वन वेरिएबल वाले तो है लेकिन पॉलिनोमियल नहीं है। तो आगे देखो यहाँ ये पॉलिनोमियल तो है क्योंकि सभी वेरिएबल की पावर क्या आ रही है, zero one two three four five, इसी तरीके से आगे जाएगा उन्हीं में से कुछ होगी, लेकिन यहाँ पे जो नंबर ऑफ वेरिएबल्स है वो क्या है, एक से ज्यादा है, तो ये भी क्या है, लीनियर पॉली, मतलब कि पॉलिनोमियल तो है, वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल नहीं है। ये पॉलिनोमियल कोई पूछे कि ये पॉलिनोमियल है क्या, ये पॉलिनोमियल है क्या, वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल है क्या, यानी कि एक चर वाला बहुपद है क्या, तो वो नहीं होगा। अब सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें सभी क्वेश्चंस के अंदर से एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट देख के लिखने हैं, यानी कि एक्स स्क्वायर के गुणांक में क्या है वो हमें बताना है। तो यहाँ देखो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या होगा, इसके साथ गुणा में कुछ भी नहीं है, तो हमने देखा था लेक्चर नंबर टू के अंदर और लेक्चर नंबर वन में भी कि जो जहां गुणा में कुछ भी नहीं है वो क्या होता है, वन हो गया। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या हो गया, वन हो गया। यहाँ एक्स स्क्वायर के गुणांक में क्या है, गुणा में माइनस का वन लिख सकते हैं इसको, क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका कोएफिशिएंट कितना, माइनस का वन है। यहाँ एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर के गुणांक में कितना पाई बाई टू है। उसी तरीके से यहाँ देखो, यहाँ एक्स वाला एक्स स्क्वायर वाला टर्म ही नहीं है, तो हम बोलेंगे कि यहाँ पे मान सकते हैं कि जीरो मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर वाला कभी टर्म रहा होगा तो उसका कोएफिशिएंट कितना होगा, जीरो होगा। तो ये भी ध्यान रखना, अगर कोई टर्म है नहीं जैसे एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब वगैरह, तो उसका कोएफिशिएंट हमेशा कितना लेना हमारे को, जीरो लेना है। अब देखते हैं हम एग्जाम मतलब क्वेश्चन नंबर थ्री, उसमें क्या बोला है कि हमें कोई एक ऐसा एग्जाम्पल बताना है जो जिसकी डिग्री तो कितनी हो, थर्टी फाइव हो और उसका क्या हो, बाइनोमियल हो, यानी कि दो टर्म वाला होना चाहिए, दो पदों वाला होना चाहिए। तो अपने मन से कुछ भी बना सकते हो, जैसे कि मैंने x की पावर थर्टी फाइव बना दी और दूसरा टर्म कुछ भी रख दिया हमारे मन से, सेवन रख दिया, हाईएस्ट पावर थर्टी फाइव रखनी थी, उसकी डिग्री कितनी है, थर्टी फाइव है। उसी तरीके से एक मोनोमियल बनाना है जिसकी डिग्री कितनी होनी चाहिए, हंड्रेड होनी चाहिए। जैसे कि मैंने मान लो बना मैंने बना लिया, y power कितना हो गया, हंड्रेड हो गया, इसके मल्टीप्लाई में भी कुछ रख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया, देखो एक ही टर्म दिख रहा होगा तो ये क्या है, मोनोमियल है, और डिग्री कितनी है इसकी, हाईएस्ट पावर कितनी है, हंड्रेड दिख रही होगी। इसी तरीके से देखो क्वेश्चन नंबर फोर है कि इसमें डिग्री चेक करनी है हमें इन पॉलिनोमियल्स की। तो डिग्री क्या होती है, जो भी वेरिएबल है उनकी हाईएस्ट पावर क्या कहलाती है, उसकी डिग्री कहलाती है। तो देखो यहाँ हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है, x की पावर तीन है या दो है या वन है, तो हाईएस्ट पावर कितनी है, तीन है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, तीन होगी। यहाँ देखो यहाँ कोई भी वेरिएबल नहीं है, यहाँ वेरिएबल कितना है, y है, तो इसकी हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है, टू, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई, टू हो गई। यहाँ देखो t की पावर वन है, यहाँ कोई कुछ भी नहीं है तो t की पावर जीरो हो गया, तो यहाँ इसकी डिग्री कितनी हो गई, वन हो गई। और ये देखो इसी का फोर्थ क्वेश्चन यहाँ लिखा है मैंने, तीन है, तीन क्या है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, अचल बहुपद है, और जिसकी डिग्री क्या होती है, यहाँ हम x की पावर जीरो मल्टीप्लाई में मान सकते हैं, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, जीरो होगी। तो ये भी नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें हमें ये बताना है कि कौन कौन से पॉलिनोमियल लीनियर है, क्वाड्रेटिक है और क्यूबिक है, इनको क्लासिफाई करना है अलग अलग कैटेगरी बना के। तो देखो इसके क्वेश्चन यहाँ लिखे हुए हैं, जैसे पहला वाला पॉलिनोमियल देखो हाईएस्ट पावर कितनी है इसकी, टू है, इसकी वन है, तो हाईएस्ट पावर टू है, तो बोल सकते हैं कि ये कौन सा कौन सा पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक, क्योंकि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी होती है, दो होती है, क्यूबिक की डिग्री कितनी होती है, तीन होती है, और लीनियर की डिग्री कितनी होती है, वन होती है। तो यहाँ देखो हाईएस्ट पावर कितनी है, यहाँ वन है तो यहाँ तीन है, तो हाईएस्ट कितना है, तीन है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, तीन, तो ये क्या है, क्यूबिक है, ये क्या है, क्वाड्रेटिक है। यहाँ देखो पावर वन है, यहाँ टू है, यहाँ कुछ भी नहीं है, हाईएस्ट कितनी है, दो है, तो ये क्या होगा, क्वाड्रेटिक होगा, अर्थात ये भी द्विघाती होगा। यहाँ वन, यहाँ जीरो है, यहाँ वन है, तो यह क्या होगा, हाईएस्ट पावर वन है, तो ये क्या होगा, लीनियर होगा। उसी तरीके से यहाँ भी पावर कितनी है टी की, वेरिएबल की पावर वन है, तो ये भी क्या है, लीनियर होगा। यहाँ पावर टू है तो ये क्या होगा, क्वाड्रेटिक हो जाएगा, और यहाँ पावर तीन है तो ये क्या हो जाएगा, क्यूबिक हो जाएगा। तो ये थी हमारी एनसीईआरटी की एक्सरसाइज टू पॉइंट वन। अगले वाले लेक्चर में हम exercise two point two cover करेंगे। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.